Welcome to cook with Sana. आज हम बनाने वाले हैं Chicken Biryani recipe. तो आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पर Oil गर्म होने के लिए रख दिया है और इसे फुल फ्लेम पर अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे दो मीडियम साइज़ की प्याज बारीक चॉप की हुई और इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। थोड़ा सा इसका कलर चेंज होने दें। इसका कलर चेंज होने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे अदरक लहसुन पेस्ट दो चम्मच और फिर इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब प्याज का कलर गोल्डन ब्राउन होने तक इसे ऐसे ही फ्राई कर लें। ये देखिए हमारे प्याज का कलर चेंज हो चुका है। हम इसमें ऐड करेंगे Garam Masala पाउडर और इसे अच्छे से फ्राई कर लें। अब हम इसमें ऐड करेंगे पाँच से छः Harimirch, धनिया और पुदीना बारीक चॉप किया हुआ। इसमें ऐड करके इसे भी अच्छी तरह से फ्राई कर लें। ये सब मसाले अच्छी तरह से तेल में भुन जाने चाहिए और इसी तरह Oil में इसे पकने दें। अब हम इसमें ऐड करेंगे चिकन। हमने इसे पहले ही वॉश करके रखा हुआ था। इस चिकन को भी Oil में डाल के अच्छी तरह से फ्राई कर लें और इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी ले सकते हैं, जितना आपको चाहिए, कम या ज़्यादा। और इसे अच्छे से मिक्स करके फ्राई कर लें। इस चिकन में बहुत सारा पानी होता है और इसे फ्राई करें तो उसका पानी सूख जाता है। हम इसमें डालेंगे बिरयानी मसाला। ये एवरेस्ट का बिरयानी मसाला है। आप चाहे तो कोई भी बिरयानी मसाला यूज़ कर सकते हैं। बिरयानी मसाला डालने के बाद आप इसे अच्छे से फ्राई कर लें। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो से तीन कप दही। दही डालने के बाद आप इसे अच्छे से भून लें ताकि ये दही इन मसालों में अच्छे तरह से पक जाए और इसका फ्लेवर बहुत बढ़िया आएगा।
ये देखिए कितनी अच्छी तरह हमारा मसाला पक रहा है। आप इसे ढककर पाँच से छः मिनट पका लें। गोश्त का पानी बिल्कुल सूख जाना चाहिए। और इसे ढककर और पाँच मिनट तक पका लें। यहाँ पर हमने चावल तैयार रखे हैं, उसे वॉश कर दें और पाँच मिनट भीगने के लिए रख दें। यहाँ पर हमारा मसाला रेडी हो चुका है और इसे अच्छे से फ्राई कर दें। भून भून कर इसे बनाना है ताकि इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा पकने के बाद। आप चेक कर लें कि गोश्त गला है या नहीं। अगर थोड़ा कच्चा है तो कोई बात नहीं, हम चावल डालेंगे तो उसमें दम के साथ इसे पकने, पक जाएगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक से डेढ़ जग पानी। आप जितने चावल ले रहे हैं उसके हिसाब से आप इसमें पानी ऐड कीजिए। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच नमक। अगर आपको नमक कम लग रहा है तो आप इसमें कम या ज़्यादा भी और ऐड कर सकते हैं और इसे मिक्स कर दें। मिक्स करने के बाद हम इसे ढक देंगे। इसमें बॉईल आने के बाद हम इसमें चावल ऐड करेंगे। ये देखिए हमारा बॉईल आ चुका है। बिल्कुल इस तरह पानी अच्छी तरह पकने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे भिगोए हुए चावल। आप चावल को 10 मिनट भीगने देंगे तो ये बहुत ही अच्छे और खुले खुले बनकर तैयार हो जाएंगे। पूरे चावल इसमें ऐड कर दें। ये देखिए हमारे बिरयानी का कलर कितना अच्छा लग रहा है। बिल्कुल नेचुरल कलर है। हमने इसमें फूड कलर या कोई भी कलर नहीं डाला है। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसमें डाल सकते हैं। हमें ऐसे ही पसंद था इसलिए हमने इसे मैंने इसमें कोई और कलर नहीं ऐड किया। इसे फिर आते जाएं। अब इसे ढककर पाँच मिनट और पका लें। बीच बीच में आप चम्मच को चलाते जाएं ताकि ये नीचे से दाग ना लगे। ये देखें कितना प्यारी हमारी बिरयानी लग रही है। हमने इसे 10 मिनट दम दे दिया था और ये हमारी बिरयानी रेडी है। आप इसे सर्व कर सकते हैं। कितनी टेस्टी और मज़ेदार बिरयानी है। आप हमारी तरीक़े से बनाएंगे तो बिल्कुल बिल्कुल बहुत ही जल्दी और बढ़िया सी बिरयानी बनके तैयार हो जाएगी। आप इसे लेमन, ककड़ी और प्याज के साथ भी सर्व कर सकते हैं। लोगों को आज की हमारी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.